हेलो alle zusammen, आज के वीडियो के अंदर हम Netzwerk B1 Kursbuch का अगला चैप्टर करने वाले हैं। और इस चैप्टर का अगर आपको अभी एक्सप्लेनेशन नहीं समझना, सिर्फ आंसर चाहिए, तो आप गूगल पे इस चैप्टर का नाम और उसके आगे जर्मन किताब सॉल्यूशन लिखे हैं, आपको इस चैप्टर के आंसर्स मिल जाएंगे। साथ में अगर आपके पास कोई सैम्पल पेपर है जो आप चाहते हो कि उसका सॉल्यूशन इस चैनल पर शेयर किया जाए, तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक या ईमेल दिख जाएगा, उस पर उसे शेयर करें और तीन से चार दिन के अंदर उसका सॉल्यूशन वीडियो मैं लेके आऊँगी। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैप्टर फाइव का नाम है Umweltfreundlich। यहाँ पे हमारे पास एक नाउन है दी Umwelt, जिसका मतलब होता है इन्वायरमेंट या पर्यावरण। Freundlich means friendly, अच्छा। चैप्टर के अंदर बेसिकली हम उन उन तरीक़ों के बारे में पढ़ेंगे जिससे कि हम अपने इन्वायरमेंट को बचा सकते हैं या बेहतर कर सकते हैं। तो इसके अंदर हमारे पास देख सकते हो कि आप कुछ पिक्चर्स है, पिक्चर्स के नीचे टेक्स्ट है। हम सबसे पहले इनको देखते हैं। सबसे पहला यहाँ पे Trinkwasser means पीने वाला पानी। इसके ऊपर आप फोटो देख सकते हैं। अच्छा, इन फोटो को देखो और बताओ कि इसमें कौन कौन से आपको नए शब्द दिख रहे हैं और उन सब की हम वोकेबलरी फिर कवर करते हैं। जैसे यहाँ पे देखो एक ब्यूटीफुल ये सीनरी दिख रहा है मेरे को, तो सीनरी को जर्मन में हम क्या कहते हैं, दी Landschaft। उसके बाद यहाँ पे मेरे को ये वाटरफॉल जैसा लग रहा है, तो वाटरफॉल को हम कहते हैं der Wasserfall। Stone, यहाँ पे पत्थर भी आपको दिख रहे हैं, जैसे ये रहा, तो स्टोन को हम जर्मन में कहते हैं der Stein। इन सभी वर्ड्स को आप चाहो तो कहीं नोट डाउन करके रख सकते हो, और अगर आपको ये ऑलरेडी पता है तो बहुत अच्छी बात है कि आप अपनी वोकेबलरी पे सही काम कर रहे हो। उसके बाद नेक्स्ट ट्रीज़, यहाँ पे पेड़ दिख रहे हैं, हरा भरा है, तो ट्री को कहते हैं der Baum, और ढेर सारे पेड़ हो गए तो दी Bäume। उसके बाद वुडन स्टिक, यहाँ पे लकड़ियाँ भी दिख रही है, तो लकड़ियों को हम कहते हैं Holzstock। उसके बाद पत्ते हैं, तो पत्ते को हम कहते हैं दी Blätter। उसके बाद इस पैराग्राफ को पढ़ते हैं। देखो सबसे पहले मैं रीड कर रही हूँ, उसके बाद वीडियो पॉज करके खुद रीड करना। Okay. Trinkwasser verbraucht jeder Deutsche pro Tag. Eigentlich sind es sogar 4000 Liter, wenn man das Wasser, das man für die Produktion von Kleidung und Nahrungsmitteln braucht, mitrechnet. इसके अंदर पूछा गया है कि कितने लीटर पीने वाला पानी verbraucht means use होता है या ज़रूरत पड़ती है जर्मन को, pro Tag means हर दिन। Eigentlich अगर हम रियली देखें तो sind es sogar चार हज़ार लीटर, ये यहाँ तक कि चार हज़ार लीटर तक भी इस्तेमाल हो सकता है। अगर हम इस पानी के इस्तेमाल में क्या क्या इंक्लूड कर दें, mitrechnet, इसका मतलब होता है इंक्लूड करना। पहले तो Produktion von Kleidung means कपड़ों का प्रोडक्शन, और Nahrungsmittel means food stuff, खाने पीने की चीज़ें। अगर हम इनको भी इंक्लूड कर दें तो जो पानी की ज़रूरत है वो पर दिन, हर एक दिन चार हज़ार लीटर तक भी पहुंच सकता है। और यहाँ पे braucht मतलब होता है यूज्ड, इस्तेमाल। उसके बाद mitrechnet means include, Kleidung आपको पता ही होगा, कपड़े, Produktion production, Nahrungsmittel means food stuff. तो ये रहे तीन ऑप्शंस और इन तीन ऑप्शंस के हिसाब से इसका सही आंसर है बी 125। उसके बाद दूसरे फोटो पे आते हैं। Fleischkonsum। Fleischkonsum का आर्टिकल होता है der, मीट कंजम्पशन, कितना ज़्यादा मीट खाया जाता है। तो सबसे पहले इस फोटो को देखते हैं और इसमें बताओ आपको क्या क्या दिख रहा है। यहाँ पे मेरे को दिख रहा है घोड़ा, घोड़े को हम जर्मन में क्या कहते हैं? दास Pferd। उसके बाद यहाँ पे मेरे को मुर्गे, चिकन ये सब दिख रहे हैं, तो इसको कहते हैं दास हून या फिर दी ह्यूनर। बहुत सारे चिकन्स हो गए। उसके बाद अगला यहाँ पे मेरे को गाय दिख रही है, तो गाय को जर्मन में हम कहते हैं दी कू। उसके बाद पीछे मेरे को बादल भी दिख रहे हैं, तो बादल को क्या कहते हैं? बादल को हम कहते हैं दी वोल्का। उसके बाद बकरी है यहाँ पे, बकरी को कहते हैं दी सीगन। और यहाँ पे दिख रहा है स्काई, स्काई को हम कहते हैं der Himmel। उसके बाद मेरे को यहाँ पे एक वेयर हाउस दिख रहा है, गोदाम सा एरिया, तो उसको हम कह सकते हैं das Lagerhaus means warehouse. अब हम इस पैराग्राफ को पढ़ते हैं। Fleisch isst ein Deutscher im Jahr im Laufe seines Lebens verspeist er 45,5 Schweine, 3,2 Kühe, 5,1 Schafe und Ziegen und 926 Hühner. Der Marktanteil von Biofleisch liegt bei circa 3%. अब इसको वीडियो पॉज करके खुद एक बार रीड करो। No cheating, I hope so video pause करके खुद रीड किया होगा। अब इसका मतलब समझते हैं। Fleisch मतलब फ्लैश, मांस, मीट। Isst, isst means ईट, खाना। Deutscher means German. एक साल में जर्मन कितने किलोग्राम मीट खाते हैं? टाइम है seines Leben, ज़िंदगी का। Verspeist, verspeist means ईट या कंज्यूम करना। कितना खाते हैं? 45.5 किलोग्राम। Schweine means pork यानी पिग का मांस। 5.1 किलोग्राम में भेड़ का मांस और बकरी का मांस दोनों इंक्लूड होता है। और बाकी चिकन कितना हो गया? 926। Der Marktanteil means market share. Biofleisch, Biofleisch means ये जो ऑर्गेनिक मीट है इसका मार्केट शेयर ऑलमोस्ट कितना है? Circa means almost drei Prozent, तीन परसेंट है। तो इसका सही आंसर है option B nine und fünfzig Komma sechs kilogram. उसके बाद अगले पे आते हैं Gefahrener Kilometer, यानी कि कितने किलोमीटर ट्रैवल किया। फोटो में आपको कुछ दिख रहा है वोकेबलरी जो आपको ना पता हो। जैसे यहाँ पे रोड दिख रहा है तो रोड को हम कहते हैं दी Straße। उसके बाद यहाँ पे ट्रैफिक हो सकता है, ट्रैफिक को हम क्या कहते हैं? Der Verkehr। और ट्रैफिक लाइट को हम कहते हैं दी Ampel। के बाद ट्रक है यहाँ पे, तो ट्रक को हम जर्मन में कहते हैं der L K W। L K W की फुल फॉर्म है Lastkraftwagen। यहाँ पे हमें गाड़ियाँ दिख रही है, गाड़ियाँ को हम कहते हैं दास Auto।
अब हम पैराग्राफ पढ़ते हैं। Also einmal zum Mond und wieder zurück fährt ein Deutscher im ganzen Leben mit dem Auto. Knapp 50 Millionen Autos sind in Deutschland angemeldet. Bei einer Gesamtbevölkerung von über 80 Millionen Menschen bedeutet das rein statistisch gesehen, dass mehr als jeder Zweite ein eigenes Auto hat. अब इसको एक बार खुद रीड करो। इसका मतलब है कि सो अगर हम चाँद तक जाए और वहाँ से वापस आ जाए ना, जितना डिस्टेंस वो होता है उतना डिस्टेंस एक जर्मन अपनी पूरी लाइफ में गाड़ी कार से ट्रेवल करता है। Knapp means almost, almost पचास मिलियन गाड़ियाँ जो है वो रजिस्टर्ड है, angemeldet means registered है जर्मनी के अंदर। Bei einer Gesamtbevölkerung, Gesamtbevölkerung means total population. अगर हम टोटल पॉपुलेशन की बात करें जो कि 80 मिलियन से भी ज़्यादा है, स्टेटिस्टिश, स्टेटिस्टिश मीन्स अगर हम स्टैटिकली देखें स्टैटिक डेटा के हिसाब से, तो ये जो है हर दो पर्सन में से एक पर्सन के पास गाड़ी है ही है। उसके बाद अगले पेज पे फ़ोटो हम देखते हैं। फोर्थ है म्यूल, म्यूल मीन्स कूड़ा कचरा। यहाँ पे आपको फ़ोटो में प्लास्टिक बैग दिख रहे हैं, तो प्लास्टिक बैग को हम जर्मन में कहते हैं दी प्लास्टिक Tüte। उसके बाद अब हम पैराग्राफ पढ़ते हैं। Müll produziert ein Deutscher in seinem Leben. Das sind jede Woche 8,4 Kilogramm und jährlich fast eine halbe Tonne. Eine halbe Tonne. Interessant ist, dass diese Zahl seit Jahren konstant ist und man keinen zu steigenden Zahlen erkennen kann. Vielleicht liegt das auch an der relativ hohen Gebühren, die man in Deutschland für die Müllabfuhr bezahlen muss und an der Mülltrennung. अब इसको एक बार खुद रीड करो वीडियो पॉज करके। इसका मतलब है कि इतने टन म्यूल कचरा प्रोड्यूस होता है जर्मनों के द्वारा उनकी पूरी ज़िंदगी में। दस दिन ये जो है हर हफ्ते की बात करें तो आठ पॉइंट चार किलोग्राम है। Jährlich means yearly, almost, fast means almost, ये ein halbe Tonne means half a ton, आधा टन होता है। Interessant ist, यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये जो इनका नंबर है वो इतने सालों से कांस्टेंट है। मीन्स ऐसा नहीं है कि टाइम के साथ अगर पॉपुलेशन ऊपर नीचे हो रहा है तो कचरा भी बढ़ता जा रहा है, नहीं, ये नंबर कांस्टेंट है। Steigenden means increase, बढ़ने का, Zahlen means number. हम नंबर बढ़ने का कोई भी ट्रेंड नहीं देख रहे हैं। Vielleicht में भी इसका रीज़न ये हो सकता है hohe Gebühren means high garbage charges. Germany में हमें कूड़ा अलग, कूड़ा कलेक्शन जो होता है उसमें Mülltrennung यानी वेस्ट सॉर्टिंग, कचरे को अलग कैटेगरीज के हिसाब से फेंकना होता है। यानी कि अगर कोई इलेक्ट्रिक से रिलेटेड कचरा है तो खाने पीने वाले कचरे के साथ नहीं फेंक सकते। प्लास्टिक है तो उसको अलग रखोगे, कोई बायोडिग्रेडेबल चीज़ है उसको अलग रखोगे, तो ये वेस्ट सॉर्टिंग हुआ। इसको हम जर्मन में कहते हैं der Mülltrennung। और गार्बेज कलेक्शन, कूड़ा जमा करना, उसके लिए वर्ड है die Müllabfuhr।
अब हम अगले फिफ्थ पे आते हैं। यहाँ पे फ़ोटो में आपको दिख रहा है बहुत सारे पेपर है, किताबें हैं, मैगज़ीन है। तो इन सबको जर्मन में क्या क्या कहते हैं? पेपर को कहते हैं दास पापियर, उसके बाद बुक को कहते हैं दास बुक। अच्छा कमेंट्स में बताओ कि मैगज़ीन को क्या कहते हैं?
Papier verbraucht eine Person in Deutschland jedes Jahr. Das entspricht ungefähr täglich einem dicken Buch wie zum Beispiel einem Band Harry Potter. Ein großer Anteil dieses Papiers ist Verpackungsmaterial und landet im Müll. Allein DIN A4 Blätter verbraucht man in Deutschland insgesamt rund 800.000 Tonnen pro Jahr. Ein Güterzug, der diese Menge transportiert, wäre 600 Kilometer lang.
कि इतने किलोग्राम पेपर की ज़रूरत होती है जर्मनी के अंदर हर साल। Entspricht means equal to, ये बराबर है ऑलमोस्ट एक मोटी किताब के बराबर। एग्जाम्पल के लिए आइनम बांड, वैसे बांड का मतलब कुछ और होता है लेकिन यहाँ पे बांड का मतलब है वॉल्यूम। जो सीरीज़ होती है किताबों की, उस हैरी पॉटर की सीरीज़ कितनी मोटी है। Täglich means every day. Paper का बड़ा सा अमाउंट, Anteil means amount, बड़ा सा अमाउंट कहाँ जाता है? Verpackungsmaterial means packaging material में। और ये सारा पैकेजिंग मटेरियल में जो पेपर यूज़ होता है वो लास्ट में कहाँ? कचरे में जाता है। D E N A four paper जो है, यानी डॉच इंडस्ट्री नॉर्मल, यहाँ पे जो स्टैंडर्ड साइज़ का पेपर यूज़ होता है ए फोर शीट, वो टोटल आठ मिलियन टन हर साल यूज़ होता है। Insgesamt means overall या टोटल आठ मिलियन टन इस्तेमाल होता है। Ein Güterzug, Güterzug means मालगाड़ी या जो सामान को इधर से उधर करता है वो वाली गाड़ी, ट्रेन। ट्रांसपोर्ट करती है, ट्रांसपोर्टियरेट मीन्स ट्रांसपोर्ट करती है, Menge means quantity, वो कितनी होती है? लगभग 600 किलोमीटर लंबी होती है वो गाड़ी जो इन सभी कागज़ के कचरों को ट्रांसपोर्ट करती है। I think मैं पीछे वाले का आंसर बताना भूल गई। इसका आंसर है ए और इसका आंसर है सी वाला, Rund means almost zweihundertsechsundfünfzig। अब हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर वन के अंदर आपको क्या करना है, वैसे तो ये सीडी वाला क्वेश्चन है, कोशिश करना कि सीडी यूट्यूब पे आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी, वहाँ से खोलो और सुनने की कोशिश करो कि उसमें बोल क्या रहा है, उससे आपकी लिसनिंग की प्रैक्टिस होगी। Hören Sie das Gespräch means conversation को सुनो। Wo sind die Personen, person कहाँ है, um welche Thema geht es means कौन से थीम के बारे में बात कर रहे हैं। यहाँ पे आपको कुछ शब्द दिख रहे हैं जैसे कि Verpackung means packaging, sich erholen
recover होना, वापस आ जाना।
Transportwege means routes, Müll कचरा, Tiere schützen
जानवरों को बचाना।
Gutes Wasser trinken means अच्छा साफ पानी पीना, die Umwelt schützen means environment protection, उसके बाद gutes Essen अच्छा खाना खाना, Recycling means recycling, Lebensmittel aus der Region kaufen means खाने का सामान है जो लोकली मिलता हो वो ख़रीदना। Preis vergleichen means price को कंपेयर करना। Energie sparen means save energy है कि जिन्होंने इसका सीडी या ऑडियो सुन लिया है उस ऑडियो में एक्चुअली बात क्या हो रही है। Die Personen befindet sich im Supermarkt means person जो ऑडियो में बोल रहा है और वो सुपरमार्केट में है। Sie sprechen über umweltbewusstes Einkaufen environment friendly तरीके से खरीदने की बात कर रही है। Dazu gehören Themen wie Verpackung, Transportwege, Müll, gutes Wasser trinken, die Umwelt schützen, Recycling, Lebensmittel aus der Region kaufen, Energie sparen, USW. Conversation हुई है उन सब की थीम इन सब शब्दों पे डिपेंड करता है। बी पार्ट है यहाँ पे Was ist für Sie wichtig beim Einkaufen von Produkten? जब आप कोई भी सामान खरीदते हैं, शॉपिंग करते हैं, तो आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है? क्या उसका प्राइस इंपॉर्टेंट है, क्वालिटी इंपॉर्टेंट है, कौन से ब्रांड का है ये ज़रूरी है, या फिर कहाँ से वो ओरिजिन हुआ है, Herkunft वो ज़रूरी है, या फिर आपके लिए ये इम्पोर्टेंट है कि वो बीओ यानी ऑर्गेनिक होना चाहिए। तो इस बारे में आपको अपना Meinung बताना है। तो आप ये वीडियो पॉज करें और नीचे कुछ आपको फ्रेजेस भी दिए गए हैं। Ich achte auf means I make sure, für mich ist sehr wichtig dass, मेरे लिए ये ज़रूरी है कि, उसके अपना सेंटेंस ich finde, उसके बाद जो भी आपको बात लिखनी है, nicht so wichtig। तो इसके अंदर आप ध्यान रखें कि हमने अभी तक बी वन में जो भी ग्रामर टॉपिक्स पढ़े हैं, स्पेशली कंजंक्शंस, um zu के कॉन्सेप्ट इस्तेमाल करके आप सेंटेंस बनाएं। तो I hope so आपने अपने सेंटेंसेस बना लिए होंगे। यहाँ पे मैंने कुछ सेंटेंसेस बनाए हैं, तो आइए उनको एक्सप्लेन करती हूँ। पहले मैंने लिखा है Ich achte immer auf die Herkunft der Lebensmittel। मैं हमेशा मेक श्योर करती हूँ कि जो खाने पीने का मैंने सामान लिया वो कहाँ के ओरिजिन का है, यह मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। Das ist für mich sehr wichtig. Ich finde auch das Produktmaterial sehr wichtig. मेरे लिए प्रोडक्ट मटेरियल भी बहुत ज़रूरी है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने एक एग्ज़ाम्पल दे दिया कि मेरे प्रोडक्ट के अंदर वेजिटेबल ऑयल नहीं होना चाहिए, तो इसलिए मैंने रीज़न दिया Weil es keine Pflanzenöl haben sollte, क्योंकि उसके अंदर कोई प्लांट ऑयल नहीं होना चाहिए। इसी तरह आप यहाँ पे कोई और रीज़न भी लिख सकते हो कि उसके अंदर ज़्यादा शुगर नहीं होना चाहिए या फिर उसके अंदर ज़्यादा फैट नहीं होना चाहिए, अकॉर्डिंग जो भी आपको ओपिनियन है उस हिसाब से। इस Es ist mir sehr wichtig, dass ich die lokale Märkte ये मेरे लिए बहुत ज़रूरी है कि मैं लोकल ब्रांड्स को सपोर्ट करूँ। Ich denke, मैं सोचती हूँ, die Marke ist für mich nicht wichtig, कि कौन सी ब्रांड का है ये मेरे लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। Ich vergesse nicht, और वही अगर आपके लिए ब्रांड बहुत इंपॉर्टेंट है तो आप लिख सकते हो ich denke, die Marke ist für mich wichtig। उसके बाद नेक्स्ट, ich vergesse nicht, मैं कभी नहीं भूलती, den Preis zu vergleichen, prices को कंपेयर करना।
Lesen Sie die Texte zu den Fotos und raten Sie, welche Zahlen richtig sind. Sprechen Sie mit Ihrem Partner oder Partnerin. तो यहाँ पे देखो हमें टेक्स्ट रीड करना था फ़ोटो के नीचे जो हम कर चुके हैं। और raten, raten means guess करना, कौन सा नंबर सही है, और उसके बाद अपने पार्टनर के साथ डिस्कस करना है। यहाँ पे Frage zwei B है, उसमें लिखा हुआ है कि अगर आप पेज नंबर 159 इस बुक की पलटोगे ना तो एंड पे आपको आंसर दिख जाएगा। और पूछा गया कि was hat dich überrascht, means आपको क्या सरप्राइजिंग लगा। देखो ich habe nicht gewusst, मेरे को नहीं पता था, dass man in Deutschland so viel Papier verbraucht, कि जर्मनी में लोग इतना ज़्यादा पेपर यूज़ करते हैं। तो इसी तरह इसी सेंटेंस फॉर्मेट को इस्तेमाल करो, ठीक है। और उसके बाद हर एक फ़ोटो को देख के क्या फील आई थी या पहला माइंड में थॉट आया था उसको लिखते हैं। थिंक जब हमने इस बारे में पढ़ा था तो आपको भी यही फील आया होगा कि मुझे नहीं पता था कि जर्मनी में इतना ज़्यादा पेपर इस्तेमाल होता है। मुझे तो लगता था कि वो टेक्नोलॉजी एडवांस होंगे, जैसे हमारे यहाँ तो यूपीआई डिजिटल चल रहा है, बट जर्मनी में अभी भी बहुत ज़्यादा पेपर वर्क यूज़ होता है। उसको देख के आपके दिमाग में क्या थॉट आया होगा कि ich habe nicht gewusst, मेरे को ये पता नहीं था, dass man in Deutschland इतने ज़्यादा डिसिप्लिन होते हैं, वो टाइम के साथ बढ़ा ही नहीं, एकदम कांस्टेंट रहा। इस तरह हम यहाँ की इमेज पे आए तो आप बोल सकते हो कि मेरे को नहीं पता था कि जर्मन के लोग इतने अमीर होते हैं, सबके पास गाड़ी है तो ऑफ कोर्स इनका लिविंग स्टैंडर्ड काफ़ी बढ़िया होगा। ज़्यादा मीट कंज्यूम करते हैं मेरे को पता ही नहीं था। और इसी तरह फर्स्ट के अंदर आप लिख सकते हो कि मेरे को पता नहीं था कि इतना ज़्यादा वाटर कंजम्पशन इनका होता है।
अगला यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन है, Wie umweltfreundlich leben Sie? Recherchieren Sie im Internet den Begriff ökologischen Fußabdruck. Lassen Sie Ihren ökologischen Fußabdruck berechnen. Was denken Sie über die Fragen? Berichten und vergleichen Sie im Kurs. मतलब कि आप कितना इन्वायरमेंट फ्रेंडली रहते हो। रिसर्च करो इंटरनेट पे टॉपिक इकोलॉजिकल फुटप्रिंट, वहाँ पे आप रिसर्च करो कि इकोलॉजिकल फुटप्रिंट है वो कैलकुलेट कैसे होता है। आपको क्या लगता है इस सवाल के बारे में? रिपोर्ट बनाओ और कंपेयर करो।
तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये जो इकोलॉजिकल फुटप्रिंट यानी ökologischer Fußabdruck होता क्या है। इकोलॉजिकल फुटप्रिंट या कार्बन फुटप्रिंट एक कॉन्सेप्ट है जिसके अंदर ये बताया गया है कि ह्यूमंस कितना रिसोर्सेज इस्तेमाल करते हैं, उस इस्तेमाल के कंपैरिजन में कितना कार्बन प्रोड्यूस करते हैं। मान लो आपने सब्जियाँ दुकान से खरीदी, तो अब आप कहोगे कि इसके अंदर हमारा इकोलॉजिकल या कार्बन फुटप्रिंट कहाँ से आया, सब्जी तो मैं पैदल गई पास से लेने। तो देखो, जब आपके पास जहाँ से आपने सामान लिया उसके पास कहीं रिटेलर से आया होगा सामान, जब वो कहीं और रिटेलर से या गोदाम से या कहीं से भी उसके पास सामान आया तो वो गाड़ी से ट्रांसपोर्ट हुआ। अब मान लो कि आप एकदम फार्म के पास ही रहते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि कहीं दूर से आ रहा है, आपके घर के पास ही फार्म है और वहाँ से सामान ले रहे हो। यहाँ पे भी जब खेती की जाती है तो ट्रैक्टर या और भी मशीनें इस्तेमाल होते हैं, और मशीन जब इस्तेमाल होता है तो कार्बन कहीं ना कहीं प्रोड्यूस होता है, राइट। तो हम जो भी रिसोर्सेज यूज़ करते हैं उसमें कहीं ना कहीं कार्बन का प्रोडक्शन होता ही है। तो इस टॉपिक के बारे में अगर आपको और जानना है तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो, आपको एक दो एनिमेटेड वीडियोस अच्छी अच्छी दिख जाएंगी जिससे ये समझ अच्छे से आ जाएगा। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन हमारा मेन है, Wie umweltfreundlich leben Sie, आप कितना इन्वायरमेंट फ्रेंडली रहते हो। ये हमारा है टॉपिक Meinung के लिए। तो इस टॉपिक को नोट डाउन करो और वीडियो पॉज करके इस टॉपिक के ऊपर अपना ओपिनियन बताओ कि आप कितना इन्वायरमेंट फ्रेंडली रहते हो। इसमें कुछ सेंटेंसेस एग्जांपल बता देती हूँ, जैसे कि अगर कोई फ्लैश नहीं खाता तो वो लिख सकता है कि मैं फ्लैश कंज्यूम नहीं करता, या फिर कोई प्लांट बेस्ड डाइट पे है तो वो भी लिख सकते हो। उसके बाद कुछ लोग हैं वो अपने घर पे ही फ्रूट्स वेजिटेबल्स ग्रो करते हैं, तो ये भी फ्रेंडली तरीका है रहने का। उसके बाद काफ़ी लोग पास से ही शॉपिंग करते हैं या फिर लोकल जो सामान मिलता है उसको सपोर्ट करते हैं। काफ़ी लोग जो है अपनी शॉपिंग एक साथ कर लेते हैं ताकि बार बार आना जाना ना पड़े। उसके बाद काफ़ी लोग जो है कोई चीज़ कचरे में फेंकने की बजाय अगर उनके पास एक्स्ट्रा है तो वो गरीबों को दे देते हैं या फिर एनिमल्स को खिला देते हैं कुछ भी। या फिर काफ़ी लोग कोशिश करते हैं कि वो हमेशा पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करें। और काफ़ी बार लोग सेकंड हैंड सामान भी लेते हैं, सेकंड हैंड कपड़े भी काफ़ी लोग लेते हैं। तो ये सारे पॉइंट्स को आप लिख सकते हो। तो वीडियो पॉज करके Meinung लिखो। I hope so आपने अपना Meinung लिख लिया होगा। तो ये रहे कुछ पॉइंट्स जो मैंने इस टॉपिक पे लिखे हैं। Ich esse kein Fleisch, मैं मीट नहीं खाती। Jetzt habe ich eine pflanzliche Diät, अभी मेरा प्लांट बेस्ड डाइट है। Ich baue viele Obst und Gemüse auf meinem Balkon an, मैं अपने बालकनी में ही छोटे मोटे फ्रूट्स वेजिटेबल्स उगाती हूँ। Meistens kaufe ich regionale Lebensmittel, ज़्यादातर मैं लोकल खाने पीने का सामान खरीदती हूँ। Ich plane meine Einkäufe und Mahlzeit und Mahlzeiten so, dass ich gemeinsam einkaufen kann. मैं अपना प्लान कर लेती हूँ कि मैं क्या क्या शॉपिंग करने वाली हूँ, मेरे खाने पीने का रूटीन क्या रहता है, हफ्ते का रूटीन क्या रहता है, और उस हिसाब से मैं एक साथ ही सारा शॉपिंग कर लेती हूँ।
Ich werfe nie etwas in die Mülltonne, wenn ich viele kaufen. मैं बहुत ज़्यादा शॉपिंग कर लूँ तो मैं डस्टबिन में वो एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं फेंकती। Ich gebe es den Armen oder den Tieren. या तो वो एक्स्ट्रा चीज़ डोनेट करने वाली हो तो मैं गरीबों को दे देती हूँ, या फिर कुछ खाने पीने का सामान हो तो वो एनिमल तो वो मैं एनिमल्स को भी खिला देती हूँ। Wenn ich in der Nähe von meinem Haus einkaufen muss, जब मेरे को अपने घर के पास ही शॉपिंग करना होता है, benutze ich die öffentlichen Verkehrsmittel, मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करती हूँ। या फिर ये लिख सकते हो zu Fuß gehen, पैदल जाती हूँ, oder mit Fahrrad fahren, cycle से जाती हूँ। Manchmal kaufe ich auch Dinge aus zweiter Hand. कभी कभी मैं सेकेंड हैंड सामान भी लेती हूँ। Ich achte darauf, मैं मेक श्योर करती हूँ, dass ich kaputte Dinge repariere. मैं मेक श्योर करती हूँ कि जो भी मेरे घर में चीज़ें हैं ख़राब उनको ठीक करवाऊँ। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई टैप लीक है उसको ठीक करवाऊँ। तो इसके अंदर आप चाहो तो अपने हिसाब से और भी चीज़ें ऐड कर सकते हो। आप जैसे भी इन्वायरमेंट फ्रेंडली रहते हो वैसे रख सकते हो। फॉर एग्जांपल आप और भी बता सकते हो कि मैं कचरा you know Müll sorten करती हूँ, मीन्स कचरा अलग अलग सॉर्ट करती हूँ। या फिर आप ये भी लिख सकते हो कि मैं पानी को रीयूज़ करती हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर है, was ist besser für die Umwelt, was vermuten Sie, sprechen Sie zu viert। इसके अंदर हमें बताना है कि जो ऑप्शंस दे रखे हैं पिक्चर्स में उसमें से क्या बेटर है, आपको क्या लगता है। और उसके बाद अगर आप ग्रुप में ये कर रहे हो तो ग्रुप में डिस्कस करना है, यहाँ पे अपना Meinung बताना है। एग्जाम्पल के लिए पहले पिक्चर में मैं ये लिख सकती हूँ कि मेरे को Duschen better लगता है एज़ कंपेयर टू Baden, क्योंकि उसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि हम फटाफट से नहा लेते हैं और Duschen काफ़ी हाइजीनिक होता है, और अगर हम warmes Duschen यानी थोड़ा गुनगुना पानी से नहाए तो वो काफ़ी बेटर होता है स्लीपिंग के लिए। तो ऐसे ही हर एक पिक्चर को आप देखो और उसके बाद उसमें से क्या आपको लगता है कौन सी चीज़ बेटर है इन्वायरमेंट के लिए और क्यों, इस पे आपको सेंटेंसेस बनाने हैं। तो वीडियो पॉज करके इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो। I hope so आपने कर लिया होगा। तो यहाँ पे मेरा पहला Meinung है, Ich bin mir sicher, dass ich nicht schuldig für die Situation der Umwelt bin. ये मैंने थोड़ा ऐसे इंट्रो वगैरह के लिए लाइन लिख दी थी। सेंटेंस का मतलब है कि मैं श्योर हूँ कि मैं खुद को, सिर्फ और सिर्फ खुद को तो इन्वायरमेंट के लिए ब्लेम नहीं कर सकती, लेकिन मैं ट्राई करती हूँ कि मैं इन्वायरमेंट फ्रेंडली बनूँ। Ich versuche umweltfreundlicher zu sein. Ich dusche lieber als zu baden. मेरे को बेदिंग से ज़्यादा Duschen यानी शावर पसंद है। Es gibt viele Vorteile, इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। Ich kann schnell duschen, मैं फटाक से नहा सकती हूँ। Und verbrauche weniger Wasser, और इसमें कम पानी की ज़रूरत होती है।
Außerdem finde ich das Duschen sehr hygienisch. इसके अलावा मेरे को ये Duschen यानी शावर लेना काफ़ी ज़्यादा हाइजीनिक लगता है। Ein warmer Duschen ist nützlich für die Gesundheit, weil es hilft, besser zu schlafen. Means एक गुनगुने पानी से शावर लेना इसके काफ़ी बेनिफिट्स है, काफ़ी यूज़फुल है, क्योंकि ये बेटर स्लीप में मदद करता है। ऐसी ऐसे ही अगर आपको लगता है Duschen नहीं Baden ज़्यादा बेटर है Umwelt के लिए, तो आप उसमें अपने पॉइंट्स बता सकते हो कि आपको ऐसा क्यों लगता है। अगले में मैंने लिखा है कि meistens kaufe ich zum Supermarkt mit einer Stofftasche. Means mostly तो मैं कपड़े के बैग के साथ शॉपिंग करती हूँ। Wenn ich meine vergesse, जब मैं अपना बैग भूल जाती हूँ, wähle ich eine Plastiktüte. मैं एक प्लास्टिक बैग चूज़ करती हूँ, क्योंकि देखो प्लास्टिक बैग के बहुत सारे फ़ायदे हैं, वो जल्दी ख़राब नहीं होता और प्लास्टिक बैग अगर हम एक बार यूज़ करें तो उसको बार बार भी यूज़ कर सकते हैं, जबकि पेपर बैग बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है या गीला हो जाता है। तो ये रीज़न है यहाँ पे। Ich weiß, मेरे को पता है, dass es nicht nur schädlich, sondern auch in vielen Regionen verboten ist. मेरे को पता है कि ये प्लास्टिक बैग सिर्फ हार्मफुल ही नहीं बल्कि बहुत सारी जगहों पे verboten यानी कि बैन भी है। Ich achte darauf, मैं मेक श्योर करती हूँ, dass ich sie öfter verwende, मैं उसको ज़्यादा इस्तेमाल करूँ, anstatt sie wegzuwerfen, एक ही बार फेंकने के बजाय मैं मेक श्योर करती हूँ कि मैं उस प्लास्टिक बैग को बार बार यूज़ करूँ। इसी में अगर आपको लगता है कि पेपर बैग ज़्यादा इन्वायरमेंट फ्रेंडली है और आप क्या सोचते हो, तो उसमें आप बता सकते हो अपना कि पेपर बैग के बहुत सारे फ़ायदे हैं, ये जल्दी डिकम्पोज हो जाता है। उसके बाद अगला है Ich bin überrascht, dass ein Geschirrspüler umwelt, umweltfreundlicher ist als Geschirrspüler von Hand. Means मेरे को बहुत सरप्राइजिंग लगा जब मैंने पढ़ा कि Geschirrspüler जो बर्तन धोने की मशीन है वो ज़्यादा इन्वायरमेंट फ्रेंडली है एज़ कंपेयर टू जब हम हाथ से धोते हैं। Heute gibt es bessere moderne Maschinen auf dem Markt. आज के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा बेटर मॉडर्न मशीन्स हैं die weniger Wasser und Energie verbrauchen, जिसमें कम पानी और कम बिजली एनर्जी इस्तेमाल होता है। Wenn es nur wenig Geschirr gibt, जब बर्तन कम होते हैं, spüle ich mit der Hand, मैं हाथ से धोती हूँ बर्तन। और इसी तरह अगर किसी को लगता है कि नहीं यार Handspüler हाथ से बर्तन धोना बेटर है क्योंकि यहाँ पे हमें बिजली का कोई झंझट नहीं होता, हम जब मर्जी फटाफट से धो सकते हैं, तो वो इस साइड से अपना ओपिनियन बता सकते हैं रीज़न के साथ। Ich denke, man sollte mit elektronischer Bücher lesen, wenn jemand zu viel Bücher liest.
मेरे को लगता है कि पर्सन को इलेक्ट्रिक बुक से रीड करना चाहिए जब वो बहुत ज़्यादा किताबें पढ़ते हैं। Normalerweise benutze ich elektronische Bücher statt Bücher aus Papier. Normally वैसे यूजुअली देखा जाए तो मैं इलेक्ट्रॉनिक बुक्स यूज़ करती हूँ इंस्टेड ऑफ पेपर बुक। Obwohl ich echte Bücher sehr mag, जबकि मेरे को रियल बुक्स ज़्यादा पसंद है। आप अपना ओपिनियन भी बता सकते हो कि नहीं, इलेक्ट्रिक बुक बेटर नहीं होती, पेपर से बना हुआ बुक बेटर होता है, क्योंकि इलेक्ट्रिक बुक के अंदर अगेन इलेक्ट्रिसिटी यूज़ होती है, काफ़ी ज़्यादा एनर्जी यूज़ होती है, तो वो भी क्या फ़ायदा। आप अपना रीज़न दे सकते हो। बी पार्ट के अंदर Arbeiten Sie zu viert, jeder wählt einen Text, lesen Sie und markieren Sie die wichtigsten Informationen. तो यहाँ पे आपको ग्रुप में एक्चुअली काम करना है, बट हम तो अपना खुद ही पढ़ रहे हैं, तो आपको ये टेक्स्ट रीड करना है और उसके बाद जो भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसको मार्क करना है। तो यहाँ पे रीड करने की बजाय मैं आपको ये जो लिखा हुआ है इसका ऑडियो प्ले करूँगी, आपको ध्यान से सुनना है, साथ में आप सुनते सुनते रीड करो एंड जो भी इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन है इस पैराग्राफ में उस टॉपिक से रिलेटेड उसको मार्क करना है।
Baden, duschen Sie liegen gern in der Badewanne. Bei einer Duschzeit von 5 Minuten verbraucht man circa 50 Liter Wasser. Fürs Baden brauchen Sie viel mehr Wasser, circa 150 Liter. Dazu kommt die Energie, die nötig ist, um das Wasser warm zu machen. Mit der Energie, die man für ein heißes Bad braucht, könnte man 120 Stunden Fernsehen. Duschen Sie auch lieber. Das ist viel umweltfreundlicher als Baden. Geschirrspüler, von Hand spülen. Der Geschirrspüler ist ganz klar die bessere Wahl. Die modernen Maschinen sind effizienter geworden, da sie weniger Wasser und Energie als früher verbrauchen. Wichtig ist, die Maschine nur einzuschalten, wenn sie voll ist. Für die gleiche Menge Geschirr ist der Wasserverbrauch viel höher, wenn man von Hand spült. Plastiktüte, Papiertüte. Hier gibt es keinen klaren Gewinner. Plastiktüten stellt man oft aus Erdöl her. Bei Papiertüten handelt es sich um Menschen mit Chemikalien. Damit sie nicht reißen. Eine Stofftasche zum Einkaufen mitzunehmen ist natürlich die beste Alternative. Wenn Sie diese vergessen haben, dann nehmen Sie lieber eine Plastiktüte als eine Papiertüte. Da Sie diese öfter verwenden können, ist das die bessere Wahl. Buch E-Book. Sie lesen mehr als 10 Bücher pro Jahr? Dann sind Sie mit einem E-Book-Reader auf der ökologisch korrekten Seite. Aber Sie müssen das Gerät länger als drei Jahre benutzen. In diesem Zeitraum spart der E-Book-Leser viel Papier, Energie und Treibhausgase ein. Die gedruckten Bücher kommen zu einem schlechteren Ergebnis.
नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास सी पार्ट के अंदर एक ग्रामर कॉन्सेप्ट है Nebensatz। Was ist besser für die Umwelt und warum? तो देखो जब यहाँ पे क्वेश्चन आ रखा है वारूम, वाई, अगर हमें वाई का जवाब देना हो तो हम देते हैं बिकॉज, फिर अपना रीज़न बताते हैं Begründung। तो जब भी हमें अपना रीज़न यानी Begründung बताना हो तो हम बिकॉज लिखेंगे और उसके बाद अपना रीज़न बताएंगे। तो बिकॉज लगाने के यहाँ पे चार पांच तरीके दे रखे हैं। मेन पहले हम देखते हैं वाइल, da और denn। सबसे पहले हम देखते हैं कि denn का इस्तेमाल कैसे होता है। तो denn का इस्तेमाल होता है दो मेन सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए, यानी यहाँ पे दोनों Hauptsatz होते हैं। और याद रखिए कि जब भी हम denn का इस्तेमाल करते हैं तो हमारी वर्ब की पोजीशन में कोई भी चेंज नहीं आता, और बीच में अगर मोडाल वर्ब यूज़ हुआ तो सेकेंड पोजीशन मोडाल वर्ब ले लेता है। तो जो नॉर्मल हमारा रूल फॉलो होता है वर्ब का वही यहाँ पे फॉलो होगा, कोई चेंज नहीं। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे हम देखते हैं, मैंने दो सेंटेंस लिए, Ich arbeite nicht, मैं काम नहीं करती, Ich bin müde, मैं थकी हुई हूँ। तो Ich arbeite nicht, मैंने अपना पहला Hauptsatz लिखा, कॉमा, फिर denn लगाया, because ich bin müde, क्योंकि मैं थकी हुई हूँ। यहाँ पे नोटिस किया आपने कि हमने कोई भी वर्ब की पोजीशन में चेंज नहीं किया। और एक चीज़ और ध्यान रखने की, आप कभी भी denn के साथ अपना सेंटेंस स्टार्ट नहीं कर सकते। इसी तरह एक और एग्जांपल देख सकते हैं, Ich er studiert, er will die Prüfung bestehen। तो यहाँ पे इसको अब हम denn से जोड़ते हैं, Er studiert, comma, denn er will die Prüfung bestehen, means वह पढ़ रहा है क्योंकि वह एग्ज़ाम में पास होना चाहता है। तो मेन इस टॉपिक की समरी ये है कि denn दो Hauptsatz को कनेक्ट करता है, वर्ड ऑर्डर में कोई भी चेंज नहीं आता, यानी वर्ब की सेकंड पोजीशन होती है नॉर्मल केस में, और अगर और कोई मोडाल वर्ब या फिर हेल्पिंग वर्ब haben या sein का कुछ कॉन्जुगेशन आ गया बीच में तो मेन वर्ब जाएगा am Ende, और कभी भी denn से कोई भी सेंटेंस स्टार्ट नहीं होगा। अब हम वाइल की बात करते हैं। वाइल का मतलब भी होता है बिकॉज, और अगर हम सेंटेंस स्ट्रक्चर की बात करें तो वाइल और da काफ़ी कॉमन इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे जब हम वाइल का इस्तेमाल करते हैं तो जो हमारा सेकंड सेंटेंस है उसका वर्ब कॉन्जुगेट होके एंड पे चला जाता है। पहला वाला एग्जाम्पल लेते हैं, Ich arbeite nicht, ich bin müde। तो पहले मैंने बोला, अपना सेंटेंस बताया, Ich arbeite nicht, मैं काम नहीं करती। फिर मैंने कॉमा लगा के वाइल लिखा। अब मैंने वाइल लिखा तो अपना रीज़न बता रही हूँ कि मैं क्यों काम नहीं कर रही, Weil ich bin müde। अभी मैंने बताया कि जब हम वाइल का इस्तेमाल करते हैं तो मेन वर्ब एंड पे चला जाएगा। तो हमारा सही सेंटेंस है Ich arbeite nicht, weil ich müde bin।
मैं काम नहीं कर रही क्योंकि मैं थकी हुई हूँ। Er will die Prüfung bestehen. वह पढ़ाई कर रहा है क्योंकि उसे पास होना है। तो वाइल के रूल के हिसाब से हमारा जो मेन वर्ब है, जो इसने भी सेकंड पोजीशन ली है, वो एंड पे चला जाएगा कॉन्जुगेट होके। तो हमारा सेंटेंस बन गया er studiert comma weil er die Prüfung bestehen will. यहाँ पे वाइल के साथ हमारे पास एक और चीज़ आती है कि हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो वाइल को हम सेंटेंस के बीच में लगाएं या फिर वाइल से हम सेंटेंस स्टार्ट भी कर सकते हैं। तो जब हम वाइल से सेंटेंस स्टार्ट करते हैं तो हमारा पहला सेंटेंस का स्ट्रक्चर सेम होता है। पहले हम रीज़न दे रहे हैं, Weil, weil ich müde bin. While का हमारा स्ट्रक्चर सेम रहा, जस्ट बिकॉज हमने वाइल से स्टार्ट किया तो हमारा मेन वर्ब अभी भी एंड पे ही रहेगा। उसके बाद जो हमारे सेकंड सेंटेंस है, जब वो स्टार्ट करेंगे तो सेकंड सेंटेंस का वर्ब यहाँ पे पहले आ जाएगा। Weil ich müde bin, comma arbeite ich nicht. क्योंकि मैं थकी हुई हूँ, मैं काम नहीं कर रही। तो ये एक सेंटेंस बनाने का तरीका है। जैसे फर्स्ट वाला तरीका हमने ए टू लेवल में भी पढ़ा था तो आपको आता ही होगा, ये जस्ट एज अ रिवीजन थी। उसके बाद नीचे यहाँ पे देखते हैं समरी क्या है इसकी। वाइल से हम कनेक्ट करते हैं एक Hauptsatz को और दूसरा Nebensatz को, यानी एक मेन सेंटेंस होता है, एक मेन सेंटेंस होता है और दूसरा सबऑर्डिनेट सेंटेंस। क्या जब वाइल का इस्तेमाल मिडल में करते हैं, कॉमा लगा के वाइल लिखते हैं, तो हमारा वर्ब एंड पे चला जाता है। और अगर सेंटेंस वाइल से स्टार्ट हो रहा है तो फर्स्ट सेंटेंस का वर्ब एंड पे ही जाएगा, जैसे कि अभी हमने ऊपर एग्जांपल देखा। और जो सेकंड सेंटेंस स्टार्ट होने वाला है, जो हमने क्यों रीज़न बताया, उस रीज़न की वजह से क्या हो रहा है, तो वो जो सेकंड सेंटेंस हमारा है उसका वर्ब स्टार्ट पे आएगा। सेम da की बात करते हैं तो जो भी हमने वाइल के अंदर रूल्स पढ़े, सेम हर एक रूल da में फॉलो होगा, कुछ भी अलग नहीं है। वाइल और da एकदम सेम है, इक्वल। जैसे मैंने बोला ich arbeite nicht, ich bin müde। Weil के साथ हमने क्या किया था, वाइल लगाया तो मेन वर्ब एंड पे चला गया। सेम इसमें अब da लगाएंगे, ich arbeite nicht, da ich müde bin। अगला हमारा एक और सेंटेंस था er studiert, उसके बाद कॉमा लगा के da लगा देते हैं, da er die Prüfung bestehen will। यहाँ पे भी हमारा मेन वर्ब एंड पे चला गया। इस पेज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, डोंट वरी। उसके बाद यहाँ पे बुक में देखें तो हमारे पास दो और तरीके हैं जिससे हम अपना रीज़न बता सकते हैं। पहले deshalb और दूसरा aus diesem Grund। जब हम deshalb और aus diesem Grund का इस्तेमाल करते हैं तो जो हमारे वर्ब की पोजीशन होती है उसमें कोई भी चेंज नहीं आता, यानी वाइल और da सेम रूल फॉलो करते हैं वर्ब एंड पे। और वही denn, deshalb, aus diesem Grund, जब इनमें से कोई भी हम इस्तेमाल करते हैं अपना रीज़न बताने के लिए तो हमारा वर्ब के पोजीशन में कोई चेंज नहीं आता, वो नॉर्मल सेकंड पोजीशन पे Modalverb, sein, haben इन सब के आने पे एंड पे चला जाता है। तो नॉर्मल जो हमारा ग्रामर रूल फॉलो होता है वो इसमें फॉलो होगा, कोई चेंज नहीं।
तो यहाँ पे इसकी प्रैक्टिस के लिए आप ये कर सकते हो कि जो हमने फोर ए एक्सरसाइज में सेंटेंसेस बनाए थे उसमें अब आप Weil, da, denn, deshalb, aus diesem Grund इन सब की मदद से सेंटेंस को और बेटर बना सकते हो। कोने में एग्जाम्पल दे रखा है da Geschirrspüler weniger Wasser verbrauchen, क्योंकि Geschirrspüler में कम पानी इस्तेमाल होता है, कम पानी की ज़रूरत पड़ती है। सेकेंड सेंटेंस का मेन वर्ब आगे आएगा। Sind sie besser für die Umwelt, इसलिए ये बेटर है इन्वायरमेंट के लिए। उसी तरह यहाँ पे Duschen ist besser als Baden, shower लेना बेटर है as compare to Baden, da because man nicht so viel verbrauchen या फिर और कुछ भी आप रीज़न दे सकते हो। अगला यहाँ पे क्वेश्चन फाइव है, Öko-Vergleich. Lesen Sie die Sätze zu den Texten und kreuzen Sie an, richtig oder falsch। तो यहाँ पे आपको ये रीड करना है, richtig oder falsch। आपको यहाँ पे इन सब की मैं ऑडियो सुना रही हूँ, या फिर आप नहीं सुनना चाहते ऑडियो तो आप डायरेक्ट वीडियो पॉज करके सीधे रीड करके richtig oder falsch बता सकते हो।
Öko-Vergleiche. Lesen Sie die Sätze zu den Texten und kreuzen Sie sie an. Richtig oder falsch? Ein Duschen ist für die Umwelt schlechter als Baden. 2. Ein heißes Bad braucht so viel Energie wie 120 Stunden Fernsehen. 3. Heute kann man effizientere Geschirrspüler kaufen als früher. 4. Von Hand zu spülen ist am umweltfreundlichsten. 5. Gedruckte Bücher haben immer eine bessere Ökobilanz als E-Books. 6. Eine Stofftasche zum Einkaufen mitzunehmen ist die umweltfreundlichste Alternative.
तो यहाँ पे बी पार्ट है, markieren Sie in die Sätze in 5a Komparativ und Superlativ Degree. Welche Sätze passen zu den Regeln, kreuzen Sie diese Sätze in 5a an. 5a question में जो भी आपको सुपरलेटिव या कंपैरेटिव डिग्री दिख रहे हैं उनको आपको अंडरलाइन करना है। तो अब यहाँ पे एक हमारा टॉपिक आता है komparativ und Superlativ von Substantiv। तो एक ग्रामर टॉपिक है हमारा जिसका मतलब है कंपैरेटिव डिग्री और superlative degree. Vor means before, Substantiv means noun से पहले कंपैरेटिव डिग्री या सुपरलेटिव डिग्री जब हम इस्तेमाल करते हैं तो उसको कैसे लिखते हैं। तो इसके लिए जो टॉपिक था ए टू ए वन में जो हमने टॉपिक सीखा था एडजेक्टिव, वो टॉपिक थोड़ा सा रिवाइज करना होगा। आप इस वीडियो का एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी चेक कर ले, उसके अंदर जो भी इम्पोर्टेंट लिंक्स है इस चैप्टर से रिलेटेड जो आपको पढ़ने होंगे वो मैंने मेंशन कर दिया है। आपको एडजेक्टिव पता होगा कि एडजेक्टिव से हम किसी भी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताते हैं, यानी हिंदी में बोले तो विशेषण। जब हम ए टू लेवल में पढ़ रहे थे तो हमने एडजेक्टिव एंडोगन टॉपिक पढ़ा था। उस टॉपिक के अंदर हमारे पास तरीके बताए गए किस तरह से हम जब नाउन से पहले कोई भी एडजेक्टिव आए तो उसकी एंडिंग लगा सकते हैं। उसमें हमने तीन केसेस सीखे थे। सबसे पहला केस हमने सीखा जब ओना आर्टिकल, कोई भी आर्टिकल ना हो तो ये वाली टेबल फॉलो होती है।
उसके बाद दूसरा हमने पढ़ा था unbestimmt article. जब हमारा unbestimmt article होता था तो ये वाले केसेस फॉलो होते थे, एंडिंग में हम ऐसे लगाते थे। और तीसरा हमने पढ़ा था कि जब der die das bestimmt article हो तो ये वाले रूल्स फॉलो होते थे एडजेक्टिव Endungen में। अब हम यहाँ पे सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट जर्मन एडजेक्टिव्स देख लेते हैं जो कि आपको पता होना चाहिए कि पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री तीनों याद होनी चाहिए एटलीस्ट इस लेवल पे। फटाफट से इनको हम गो थ्रू कर लेते हैं।
Positiv, komparativ, Superlativ, dick, dicker am dicksten, dünn, dünner am dünnsten, schlecht, schlechter am schlechtesten, teuer, teurer am teuersten, lang, länger am längsten, kurz, kürzer am kürzesten, groß, größer am größten, klein, kleiner am kleinsten, nah, näher am nächsten, hoch, höher am höchsten, gut, besser am besten, gern, lieber am liebsten, viel mehr am meisten, alt, älter am ältesten, arm, ärmer am ärmsten. Dumm, dümmer am dümmsten, klug, klüger am klügsten, gesund, gesunder am gesundesten, grob, gröber am gröbsten, hart, härter am härtesten, jung, jünger am jüngesten, kalt, kälter am kältesten, oft, öfter am öftesten. Scharf, schärfer am schärfsten, schwach, schwächer am schwächsten, streng, strenger am strengsten, schwarz, schwärzer am schwärzesten, warm, wärmer am wärmsten, freundlich, freundlicher am freundlichsten, heiß, heißer am heißesten, sauer, saurer am sauersten, lustig, lustiger am lustigsten, spannend, spannender am spannendsten, selten, seltener am seltensten.
इसके बाद यहाँ पे जब हम नीचे आते हैं तो हमारे पास एक और टॉपिक होता है कि कुछ ऐसे एडजेक्टिव्स होते हैं जिनका कभी भी कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री नहीं बन सकता। इसका सिंपली मतलब है, देखो अगर मैं कहूँ कि किसी की डेथ हो गई है तो हम उसको ऐसे नहीं बोल सकते कि ये पर्सन और ज़्यादा मर गया है, बहुत ज़्यादा मर गया है या थोड़ा सा मरा है। डेथ डेथ होती है, उस एडजेक्टिव का कोई डिग्री नहीं बन सकता कि ज़्यादा डेथ कम डेथ। अगला है कि कोई चीज़ गलत है, आंसर die Antwort ist falsch। तो यहाँ पे अब ये मैं नहीं कह सकती कि ये थोड़ा सा गलत है, ये थोड़ा सा ज़्यादा गलत है, ये बहुत ही ज़्यादा गलत है। नहीं, गलत है तो गलत है, उसका कोई हम डिग्री नहीं बना सकते कि बहुत ज़्यादा गलत या थोड़ा गलत। अगला है richtig, voll means full, fertig means finished ख़त्म, leer empty खाली, परफेक्ट मतलब परफेक्ट एकदम, einmalig means unique. तो ये कुछ कॉमन एडजेक्टिव्स हैं। तो अब हमारे पास यहाँ पे टॉपिक है comparative and superlative degree noun से पहले। जैसे मैंने एक सेंटेंस बोला जो यहीं पे दे रखा है, Der Geschirrspüler ist besser।
एक तो मैंने बोला कि Geschirrspüler better है और दूसरा इसी सेंटेंस को मैं ऐसे बोल सकती हूँ कि जो Geschirrspüler है वो एक बेटर ऑप्शन है, यानी मैंने एडजेक्टिव के आगे एक नाउन दे दिया। तो उस केस में चेंजेस क्या आएंगे? एडजेक्टिव था besser, उसके आगे मैंने नाउन लगाया। नाउन के पीछे अगर हमने कोई आर्टिकल लगाया है तो जो हमारी आर्टिकल की टेबल थी उस हिसाब से एडजेक्टिव Endungen follow होगा। अगला यहाँ पे सेंटेंस है Stofftaschen sind am besten। कपड़े, कपड़े का बैग सबसे बेस्ट है। Stofftasche sind die beste Alternative। Alternative die Alternative होता है, तो यहाँ पे एंडिंग आ गई बेस्ट। तो यहाँ पे हमारे पास जर्मन एडजेक्टिव एंडिंग्स में कुछ ऐसे एडजेक्टिव्स होते हैं जिनके साथ हम कोई भी एंडिंग इस्तेमाल नहीं करते। कुछ कॉमन एडजेक्टिव्स हो गए aller, vieler, weniger, mehr, etcetera. अगर आप चाहते हो कि एडजेक्टिव Endungen पे एक डिटेल वीडियो लाया जाए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। इन्हीं सब के बेसिस पे अब हम अपना क्वेश्चन करते हैं sechs A। यहाँ पे आपको कंपेरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री का इस्तेमाल करना है। सेंटेंस वन टू फाइव आपको रीड करना है और हर एक सेंटेंस के अंदर ज़रूरी नहीं है कोई एक ही आंसर हो, ज़्यादा आंसर्स भी हो सकते हैं। जैसे पहला एक एग्जांपल दे रखा है, schon wieder dash price। Again दोबारा से क्या प्राइस, हायर प्राइस होगा ना, कंपेयर कर रहे हैं कि दोबारा से यार प्राइस बढ़ गए, यानी कि हम कंपेयर कर रहे हैं कि पहले कम था तभी तो अब बढ़ गए। तो यहाँ पे हमने कंपेरेटिव डिग्री यूज़ की höher, और उसके बाद höher की एंडिंग हमने प्राइस के हिसाब से डिसाइड की। यहाँ पे देखो कोई भी आर्टिकल नहीं है, ohne Artikel। जब कोई भी आर्टिकल नहीं होता तो हम एडजेक्टिव एंडिंग यूज़ करते हैं इस टेबल के हिसाब से। तो इस टेबल में प्राइस दी है प्लूरल, प्लूरल उसमें क्या एंडिंग आ रही है ई, इसलिए ये हो गया höhere। इसी तरह अब आपको ये वीडियो पॉज करके ये सेंटेंस रीड करने हैं और सही एडजेक्टिव Endungen plus सही डिग्री फिल करनी है। तो I hope so आपने अपने आंसर्स फिल कर लिए होंगे। तो पहला सेंटेंस कंप्लीट करते हैं, Schon wieder höhere Preis, Bus und Bahn werden teurer। बस और रेल काफ़ी ज़्यादा महंगे होते जा रहे हैं। Second, Ihre alte Waschmaschine verbraucht zu viel Strom। Means आपका जो पुराना, मीन्स आपका पुराना वॉशिंग मशीन है वो बहुत ज़्यादा बिजली यूज़ कर रहा है। Wir haben die dash Gerät auf dem Markt। वो कह रहा है कि हमारे पास कोई चीज़ जो है सबसे बढ़िया है मार्केट में, यानी सुपरलेटिव डिग्री पहले तो इस्तेमाल होगा। उसके बाद अब ऊपर से देख सकते हो आप क्या लिख सकते हो कि सबसे बेस्ट मशीन है या सबसे मॉडर्न मशीन है या फिर सबसे इन्वायरमेंट फ्रेंडली मशीन है। तो इसके अंदर आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो एडजेक्टिव। अब यहाँ पे हमारे पास दी है, आर्टिकल bestimmt Artikel की ये वाली टेबल है। Autofahren ist schlecht für die Umwelt।
Wann gibt es endlich des Autos dash Autos means driving जो है वो काफ़ी ज़्यादा इन्वायरमेंट के लिए बुरा है। कब finally better autos, environment friendly जो ऑटोज़ होंगी वो आएंगी, अच्छी ऑटोज़ आएंगी। यहाँ पे ऑलरेडी कंपेयर की बात हो रही है, यानी बेटर ऑटोज़ आएंगी, अच्छी है बट बेटर। तो अगर आपने gut का कंपेरेटिव डिग्री besser use किया है तो Autos plural है, प्लूरल के लिए यहाँ पे देखो कोई भी आर्टिकल नहीं है, Wann gibt es endlich dash है, तो ohne Artikel के टेबल में प्लूरल के लिए ई एंडिंग आती है। इस सेंटेंस में एडजेक्टिव से पहले die आ रखा है, तो इस सेंटेंस में, इस सेंटेंस में डैश से पहले हमारे पास die है और ये सेंटेंस एक्चुअली आकुजाटिव केस है। तो आकुजाटिव केस के अंदर Fahrräder Akkusativ case bestimmt Artikel वाली टेबल में क्या एंडिंग आएगी, ई एन। तो ये हो गया schönsten या फिर modernsten या फिर besten। उसके बाद नेक्स्ट und dash Modelle als in anderer Geschäften, कोई भी आर्टिकल नहीं है तो ohne Artikel वाली हम टेबल यूज़ करेंगे। ये हमारा आ गया schönerer। उसके बाद फिफ्थ है bei uns gibt es das dash Obst und Gemüse alles aus der Region, means हमारे पास जो है बेस्ट वेजिटेबल्स फ्रूट्स है पूरे एरिया में। तो यहाँ पे बताओ ये सेंटेंस कौन सा केस होगा, आकुजाटिव, नॉमिनेटिव या फिर डाटिव। टेबल के हिसाब से आप देख सकते हो कि यहाँ पे आएगी ई एंडिंग। आपको इस टॉपिक को समझने में ज़्यादा डाउट आ रहा है तो आपके जो ए टू के नोट्स हैं जिसके अंदर के एडजेक्टिव आर्टिकल सिखाए गए थे उसको आप रिवाइज़ कर सकते हैं। नहीं तो अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं जल्द ही इन टॉपिक्स, इन ग्रामर टॉपिक पे भी वीडियो ले आऊँगी। अब हम अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है बी पार्ट, Was können Sie noch für die Umwelt tun, मतलब आप इन्वायरमेंट के लिए क्या कर सकते हो घर पे, zu Hause, im Verkehr, bei der Arbeit, इन सब जगह आप क्या-क्या कर सकते हो, आपको अपना Meinung बताना है। तो इस Meinung में ये बहुत अच्छा टाइम है कि आपने अभी जो पिछले पेज पे Weil, da, denn, deshalb, aus diesem Grund ये सारे सीखे थे उनका इस्तेमाल कर सकते हो। तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे एक सैम्पल आंसर देख सकते हो। Sieben, wie wichtig ist Umweltschutz? Environment protection, Umwelt, environment, Schutz, protection. Environment को प्रोटेक्ट करना कितना ज़रूरी है। Wie wichtig ist das Verhalten des Einzelnen? Means कितना इम्पोर्टेंट है बिहेवियर। Verhalten means behaviour individual का। Wählen Sie eine Position, एक साइड चूज़ करो कि कौन ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है, सिंगल पर्सन ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए, फिर बड़ी-बड़ी कंपनीज, गवर्नमेंट वो ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है। और उसके बाद एक डिस्कशन करना है। अब अगर यहाँ पे आपके पास कोई पार्टनर या पार्टनर नहीं है डिस्कस करने के लिए तो आप इसको एज अ Meinung लिख सकते हो डायरेक्ट, जिसमें आप अपने ओपिनियंस बता सकते हो। तो यहाँ पे देखो आपको ग्रीन बॉक्स में दिख रहा है कुछ फ्रेजेस, ये फ्रेजेस अच्छे से रट लेना क्योंकि आपके बी वन एग्ज़ाम में भी स्पीकिंग वाला पार्ट होगा तो उसमें बहुत काम आएगा।
जब हमें अपना Meinung बताना हो तो हम ये चार फ्रेजेस यूज़ कर सकते हैं, जैसे ich bin der Meinung, मेरा ऐसा मानना है कि, dass, फिर अपना opinion. Meiner Meinung nach means in my opinion, मेरे ओपिनियन में, फिर अपना opinion. Ich stehe auf dem Standpunkt means मेरा ऐसा देखने का नज़रिया है कि, dass, फिर अपना रीज़न। Ich bin davon überzeugt, dass means मैं कन्विंस्ड हूँ कि, फिर अपना ओपिनियन क्या रीज़न है। तो इनमें से आप कुछ कुछ फ्रेजेस यूज़ कर सकते हो। सामने वाला अपना Meinung बता रहा हो और जब ये डिस्कशन चल रहा है तो ऑफ कोर्स आपको काउंटर रिप्लाई करना होगा। अगर आप पॉजिटिव पोजीशन ले रखे हो, आपने एक साइड ले रखी है और सामने वाली साइड से कुछ और बोलेगा तो आप रिएक्शन भी तो दोगे कि नहीं मेरा ऐसा मानना नहीं है, मेरा देखने का दूसरा तरीका है, ना ना मैं नहीं मानता, मेरा कुछ और मानना है। तो इन सब केसेस में आप ये फ्रेजेस यूज़ कर सकते हो। Das stimmt meiner Meinung nach nicht means ये मेरे ओपिनियन के हिसाब से सही नहीं है, फिर अपना रीज़न भी दोगे। Hier muss ich widersprechen, यहाँ पे मेरे को काउंटर रिप्लाई करना है, फिर अपना Meinung बता सकते हो कि क्या है आपका काउंटर रिप्लाई। Ich sehe das anders, मेरा उसको देखने का तरीका अलग है। तो जब भी आप widersprechen में अपना रिएक्शन दोगे तो मेक श्योर कि रिएक्शन देने के बाद अपना रीज़न बताओ क्यों ऐसा आपका मानना है। Nein, ganz im Gegenteil, नहीं नहीं एकदम अपोजिट, फिर अपना रीज़न दे सकते हो। तो यहाँ पे wie unwichtig ist Umweltschutz, ये आपका टॉपिक है, अभी वीडियो पॉज करो और इसके ऊपर रीज़न लिखो कि आपको क्या लगता है कि कौन रिस्पॉन्सिबल है, क्या टॉपिक के प्रो में हो तो आप ये फ्रेजेस ये कुछ पॉइंट्स यूज़ कर सकते हो, और अगर कॉन्ट्रा यानी अगेंस्ट हो तो ये कुछ पॉइंट्स यूज़ कर सकते हो। प्रो के अंदर पॉइंट्स हैं Verantwortung von jedem Menschen means हर पर्सन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Jetzt anfangen, हम अभी भी स्टार्ट कर सकते हैं। Auch kleine Aktionen helfen, कि छोटे छोटे स्टेप्स भी हेल्प करेंगे। Zukunft unserer Kinder means हमारे बच्चों के फ्यूचर का सवाल है। उसके बाद कॉन्ट्रा में पॉइंट्स है Verantwortung vom Staat, ये सब स्टेट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Mehr Gesetze, ज़्यादा लॉज होने चाहिए। Zuerst Arbeitsplätze means सबसे पहले तो जॉब्स की ज़्यादा ज़रूरत है, इन्वायरमेंट को साइड रखो, मतलब ऐसा ये पॉइंट है। Wirtschaft wichtiger means economy ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Umweltschutz teuer, environment protection थोड़ा एक्सपेंसिव है। Aufgabe der großen Firma, ये बड़ी बड़ी कंपनीज का काम है। तो I hope so आपने अपना ओपिनियन लिख लिया होगा। यहाँ पे मैंने भी एक एग्जांपल लिखा है, उसको हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। और यहाँ पे जो मैंने ओपिनियन लिखा वो मैंने लिखा था कॉन्ट्रा वाली साइड से कि ये जो Umweltschutz environment protection का काम है वो Verantwortung vom Staat, ये बड़ी बड़ी कंपनीज और साथ में स्टेट्स का काम है, ना कि किसी सिंगल पर्सन का।
Ich glaube, dass der Umweltschutz sehr wichtig ist, aber einige Personen sind nicht völlig verantwortlich. Zum Beispiel die Waldbrände in Amazonas Regenwald im Jahr 2019. Der Grund für die Waldbrände ist globale Erwärmung oder Erderwärmung. Die großen Firmen sind dafür schuld. Eine große Anzahl von Tieren und Pflanzen sind gestorben. Eine Person kann nicht die Umwelt sehr viel beschädigen. Ich finde es so komisch, wenn die großen Firmen und Behörden die Klima Klimakatastrophe auf uns schieben. Warum ist es, dass ich als normaler Mensch wenig Wasser verbrauche, weniger Fleisch essen, keine Flugzeug benutzen, so klein wie möglich Wohnung mieten soll? Weil das die Reiche der Welt machen alles. Sie denken nicht an die Umwelt. Wir müssen zuerst die Gesellschaft mit streng formuliert Gesetz kontrollieren. जो मैंने बोला, ये मैंने बोला, इसका सिंपली ये मतलब है कि मेरा मानना है कि इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन सिर्फ कुछ लोगों पे या इंडिविजुअल्स है उनकी ये पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं हो सकती। फॉर एग्जांपल, जब अमेज़न रेन फॉरेस्ट में 2019 में फॉरेस्ट फायर हुए थे तो उसका रीज़न ग्लोबल वार्मिंग था और ये बड़ी बड़ी कंपनीज इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। Large number of animals, plants मर गए थे इसमें। और वैसे भी एक पर्सन कभी भी इन्वायरमेंट को इतने बड़े लेवल पे डैमेज कर ही नहीं सकता। और मुझे बहुत फ़नी लगता है कि जब ये बड़ी बड़ी कंपनीज और अथॉरिटीज़ जो है वो ये जो क्लाइमेट में कैटेस्ट्रॉफ है, नुकसान होता है, वो हमारे ऊपर ब्लेम डाल रही है कि अरे लोगों की गलती। वाई is that? मतलब ऐसा क्यों कि एज अ नॉर्मल पर्सन मैं मैं कम पानी इस्तेमाल करूँ, कम मीट खाऊँ, मतलब जो मीट खाते हैं उनके लिए मैं कम पानी पी, मैं कम पानी इस्तेमाल करूँ, मैं एयरप्लेन कम यूज़ करूँ और जितने हो सके उतने छोटे घर में रहूँ, मतलब सारी जगह की एडजस्टमेंट मैं ही करूँ। और ये जो रिच पर्सन है वो कुछ भी करे जा रहे हो, वो इन्वायरमेंट के बारे में सोचते भी नहीं है। साल में न जाने कितनी बार घूमते हैं और इसकी वजह से कितना ज़्यादा पॉल्यूशन भी होता है। तो यहाँ पे मेरा कंक्लूजन ये है कि हमें सबसे पहले उन कंपनीज़ को कंट्रोल करना चाहिए और स्ट्रिक्ट लॉज बनाने चाहिए। उसके अलावा नीचे मैंने एक थोड़ा सिंपल वर्जन भी लिखा है, लाइक बहुत बेसिक वर्जन है ये, इसमें मैंने कुछ ज़्यादा एफर्ट भी नहीं डाला। जो यहाँ पे सामने मेरे को दिख रहे थे पॉइंट्स उन्हीं को ले लेके बस थोड़ा एक्सपेंड कर दिया।
तो ये मैंने कोई एक साइड ली थी, आप ऐसे दूसरी साइड भी ले सकते हो या फिर आप इसको और दूसरे तरीके से बता सकते हो, पूरे अलग अलग लेवल पे बता सकते हो कि मेरे बचपन में जो है बहुत सारे ट्रीज़ वगैरह मेरे एरिया के आसपास रहते थे, बट जैसे जैसे बड़े हुए तो मैंने नोटिस किया कि डेवलपमेंट हुई, लेकिन आसपास पेड़ पौधे कम होते चले गए। पहले बहुत सारे बर्ड्स भी रहते थे, बर्ड्स भी एक टाइम के बाद आसपास हमें अब दिखते नहीं हैं। उसके बाद आप अपना ओपिनियन ऐसे स्टार्ट कर सकते हो कि करंट पे आपको क्या दिख रहा है, लाइक आसपास बहुत पॉल्यूशन है, पानी की प्रॉब्लम होती है, बिजली में भी ना जाने टाइम टाइम पे शॉर्ट सर्किट लगते रहते हैं क्योंकि ओवर हीट हो जाता है। उसके बाद आप Vorteile, Nachteile, advantages, disadvantages ये सब एक्सप्लेन कर सकते हो, Zusammenfassung, और लास्ट में अपना कंक्लूजन बता सकते हो।
तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट के अंदर एक छोटा सा हमारा ग्रामर का कॉन्सेप्ट है। जैसे इंग्लिश में हम बोलते हैं कि this book is made of paper, उसी को हिंदी में बोले तो ये किताब पेपर कागज़ से बनी हुई, हिंदी में से बनी हुई और इंग्लिश में मेड ऑफ। इसी चीज़ को जब हम जर्मन में कहते हैं ना कि कोई चीज़ इस मटेरियल से बना है, तो हम यूज़ करते हैं आउस, आउस प्रेपोजिशन यूज़ करते हैं। जैसे कि जिस किताब से अभी आप पढ़ रहे हो जर्मन, वो पेपर से बना हुआ, Das Buch ist aus Papier means किताब पेपर से बनी हुई है। अब पेपर किससे बना है? पेड़ से। तो हम इसको ऐसे बोल सकते हैं Papier ist aus Holz, पेड़ जो है कागज़ पेड़ से बना हुआ है। इसी तरह जैसे मेरे आसपास और जैसे बेड दिख रहा है, तो मैं बोल सकती हूँ कि बेड भी एक लकड़ी से बना है, तो das Bett, das Bett ist aus Holz। और मुझे आसपास दिख रहा है एक कप, कप प्लास्टिक का, तो die Tasse ist aus Plastik। ऐसे ही अपने आसपास देखो और कोई पांच चीज़ों के बारे में बताओ कि वो पांच चीज़ें किससे बनी हुई है। तो बस यही है इसमें। उसके बाद यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दे रखी है, जैसे der Geldschein, Geldschein means पैसे, तो Geldschein किससे बना होता है? पेपर से, तो der Geldschein ist aus Papier।
Der Geldschein, der Briefumschlag, die Briefmarke, der Kassenzettel, die Verpackung, das Geschenkpapier.
जब भी मटेरियल हम बताएंगे तो उसके साथ आउस प्रेपोजिशन यूज़ होता है, बस ये इतना ही है। उसके बाद अगले टॉपिक पे आते हैं। अगले यहाँ पे Lesen Sie die Zeitungsartikel und formulieren Sie fünf Fragen dazu। तो यहाँ पे ये पूरा आर्टिकल आपको रीड करना है और उसके बाद इस बेसिस पे आपको कोई पांच क्वेश्चन बनाने हैं। जैसे दो क्वेश्चन के एग्जाम्पल हैं, Wann hat man Papier erfunden, मतलब कि इंसान ने कब पेपर इन्वेंट किया।
अगला है Worauf haben die Menschen im alten Ägypten geschrieben? Means किस चीज़ के ऊपर एंशिएंट इजिप्ट के अंदर लोग लिखते थे। इसका मैं ऑडियो सुनाऊंगी, अगर आपको ऑडियो नहीं सुनना तो आप डायरेक्ट वीडियो पॉज करके रीड कर सकते हो, अपने कोई भी पांच क्वेश्चन इस बेसिस पे बना सकते हो।
Papier, ohne geht es nicht noch schnell einen Zettel in den Briefkasten des Nachbarn stecken, man hat ein Päckchen für ihn angenommen. Dem Jungen den Einkaufszettel ins Zimmer legen. Für den Kollege an die Frage mit Taghessen, auf einen Klebezettel schreiben oder dem Kind schnell ein Blatt Papier zum Malen geben. Alltägliche Notizen und kurze Nachrichten auf Papier. Wir kennen und brauchen sie alle, jeden Tag. Ohne Papier wäre das Lebens anders. Nur wenige Erfindungen haben so großen Einfluss auf unser Leben gehabt wie die Erfindung des Papiers. Die Geschichte des Papiers Die Menschen in Ägypten verwendeten schon im Jahr 3500 vor Christus Papyrus. Um darauf zu schreiben. Man stellte es aus einer Pflanze her und presste dünne Scheiben des Pflanzenstiels zu Blättern zusammen. Auf Papyrus konnte man leichter schreiben als auf schweren Tontafeln, die es davor gab. Und man konnte es vor allem besser transportieren. Papier, so wie wir es heute kennen, hat man erstmals in China aus Pflanzenfasern produziert. Das war vor ungefähr 2000 Jahren. Die Chinesen hielten die Kunst der Papierherstellung bis ins siebte Jahrhundert geheim. Erst dann verbreitete sich das Wissen nach Korea und Japan. Bevor es in Europa Papier aus Holzfasern gab, machte man Papier aus alten Stofflumpen. 1843 entwickelte Friedrich Gottlob Keller eine Methode, Papier aus abgeschliffenem Holz herzustellen. Erst durch seine Erfindung war es möglich, Papier in großen Mengen und relativ günstig herzustellen. Papier als Massenware bis ins 19. Jahrhundert brauchte man Papier für Bücher und Schreibmaterial. Der Jahresverbrauch pro Kopf lag um 1800 in Deutschland bei etwa 0,5 Kilogramm. Wenn man vor Jahren einen Experten nach der Zukunft des Papierverbrauchs fragte, prophezeite er sicherlich das papierlose Büro. Aber es kam anders. Das papierlose Büro war eine Illusion, denn viele E-Mails druckt man immer noch aus, auch wenn sie nur ein paar Zeilen lang sind.
Werbematerial und Ausdrucke von Internetseiten, das alles verbraucht Papier. Heute verbrauchen allein die Deutschen mehr als 21 Millionen Tonnen Papier im Jahr. Das bedeutet, dass der Verbrauch von Papier, Pappe und Karton in Deutschland bei 256,3 Kilogramm pro Einwohner und Jahr liegt. Und das ist ein Problem, denn für die Papierherstellung braucht man Holz von vielen Bäumen, Wasser und Energie.
तो ये ऑडियो ख़त्म हुई एंड I hope so आपने अपने पांच क्वेश्चंस बना लिए होंगे। अगर नहीं बनाए तो प्लीज़ ये वीडियो पॉज करें एंड क्वेश्चंस बनाएं। तो यहाँ पे मैंने कुछ सैम्पल क्वेश्चंस बनाए हैं, अगर इनमें से किसी में भी डाउट हो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन स्टार्ट करने से पहले हम एक ग्रामर टॉपिक कवर करते हैं जिसका नाम है एन Deklination। कोई इतना बड़ा भारी कॉन्सेप्ट नहीं है, बहुत ईजी है, समझाती हूँ। जब भी हम मैस्कुलिन नाउन का इस्तेमाल करते हैं सभी केसेस में एक्सेप्ट नॉमिनेटिव सिंगुलर केस, तो हम ई या फिर ई एन एंडिंग लगाते हैं। बात समझ आई? मैस्कुलिन नाउन, ठीक है, और उसमें नॉमिनेटिव केस छोड़ के बाकी सभी केसेस में हम ई या फिर ई एन एंडिंग लगाते हैं। अब सवाल आता है कि आपको कैसे पता कि कहाँ कहाँ हम ये इस्तेमाल करें एन Deklination। सबसे पहला रूल यहाँ पे है एन Deklination का कि जितने भी वीक नाउन्स यानी कि ऐसे मैस्कुलिन नाउन जो कि ई या फिर टी से एंड होते हैं उसके अंदर मोस्टली लिविंग बींग्स आते हैं, जैसे कि मेल पर्सन हो गए या फिर एनिमल्स, तो उन सभी के एंड पे हम ये डेक्लिनेशन करते हैं, यानी कि ई या फिर ई एन एंडिंग लगाते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं, der Junge ist lustig। तो यहाँ पे der Junge nominative है। अभी हमने देखा कि मैस्कुलिन में नॉमिनेटिव केस में Deklination नहीं होता, उसके अलावा बाकी सब केसेस में होता है। तो der Junge der Junge रहा। अगला है ich treffe den Jungen। तो यहाँ पे अकुजाटिव केस है, तो अकुजाटिव केस के अंदर der den में बदल गया और जो हमारा युंग था उसका Deklination हो गया तो वो बन गया Jungen। इसके बाद अगला यहाँ पे ich helfe dem Jungen। Helfe verb अपने साथ डाटिव केस लेता है, इसलिए यहाँ पे देम यूज़ किया, और जब हमने देम यूज़ किया तो युंग के साथ एंडिंग लग गई Jungen। Das ist der Bruder des Jungen। यहाँ पे गेनेटिव केस में है ये Jungen, तो इसलिए देर का बन गया देस और युंग का हो गया Jungen। अभी हम और समझ रहे हैं, एंड तक सब समझ आ जाएगा, don't worry. Rule number two ये कहता है कि मैस्कुलिन नाउन एंड होते हैं A N T, A N T, A T, E S T, O G E, G R A F. इन सभी के साथ जो मैस्कुलिन नाउन की एंडिंग होती है उनके साथ भी हम एन Deklination लगाते हैं, यानी कि एंड में एन या ई एन लगाते हैं। एग्जाम्पल, der Student studiert, student पढ़ रहा है।
Ich unterrichte den Studenten. यहाँ पे जब then convert हुआ अकुजाटिव केस तो स्टूडेंट के साथ एंडिंग लग गई ई एन। अब कब एन लगेगा कब ई एन लगेगा वो आपको देखते देखते ही पता चल जाएगा। उसके अगला है Ich zeige dem Studenten ein Experiment. मैं एक एक्सपेरिमेंट दिखा रहा हूँ, मैं एक एक्सपेरिमेंट दिखा रही हूँ किसको, इनडायरेक्ट हमारा ऑब्जेक्ट कौन है, स्टूडेंट, स्टूडेंट्स। तो ये क्या हो गया, देम स्टूडेंटन। उसके बाद और एग्जाम्पल्स कुछ देख लेते हैं यहाँ। Ich muss den Kunden treffen. यहाँ पे ये सेंटेंस देखो अकुजाटिव केस है, इस वजह से den Kunden। Ich sehe einen Elefanten. मैंने एक हाथी देखा। तो यहाँ पे ये भी अकुजाटिव केस है, तो यहाँ पे एंडिंग क्या आ गई, ई एन। उसके बाद और हम नीचे चलते हैं, दो और एग्जाम्पल है। Lena hat den Patienten operiert. यहाँ पे ये सेंटेंस अकुजाटिव केस है तो देन बन गया और Patient आगे एंडिंग लग गया ई एन। उसके अगला Ich möchte Ihren Namen wissen. यहाँ पे मैं आपको कुछ मोस्ट कॉमन मैस्कुलिन नाउन बता देती हूँ, जो कि अगर आप इस लेवल पे याद कर लोगे ना तो आपके लिए टॉप-, टॉपिक ऑल क्लियर है, क्योंकि इस टॉपिक के बारे में डिटेल में हम अगले लेवल्स में पढ़ने वाले हैं। तो कुछ कॉमन ये रहे, आप देख सकते हो। तो अभी हमने जो कॉन्सेप्ट सीखा उसके बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस ट्राई करते हैं, जिससे आपको भी क्लियर हो जाएगा कि आपको ये टॉपिक कितने लेवल तक समझ आया। तो रोमा जीट डैश और ब्रैकेट में आइन स्टूडेंट। तो बताओ यहाँ पे अब हम क्या फिल करेंगे। हम्म, यहाँ पे हम फिल करेंगे, ये अकुजाटिव केस है तो आइन बन गया आइनन, रोमा जीट आइनन स्टूडेंटन। अगला है यहाँ पे ich zeige, ich zeige dash den Film और ब्रैकेट में है यहाँ पे der Jung। तो सोचो यहाँ पे क्या आएगा, ये यहाँ पे युंग इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है यानी डाटिव केस, तो यहाँ पे ये हो गया dem Jungen। Ich spiele mit dash bracket में माइन नेफर, नेफर मतलब नेफ्यू, अभी हमने ऊपर देखा था। तो मिट के साथ हमेशा डाटिव केस यूज होता है, तो ये बन गया देम नेफन। मिट के साथ हमेशा डाटिव केस होता है, तो ये बन गया माइनम नेफन। Wir haben dash bracket में आइन प्रेसिडेंट, आइन प्रेसिडेंट लेगा अकुजाटिव केस, तो ये बन गया आइनन प्रेसिडेंटन। अगला Ich wohne mit dash zusammen ein Affe।
हम्म, तो इसका बताना। Ich wohne mit einem Affen zusammen. ओह, मेरे को पता नहीं था आप बंदर के साथ रहते हो। हम्म, अगला। Das Haus dash ist klein. Der Nachbar. मेरे नेबर का घर छोटा है, तो यहाँ पे der Nachbarn इसने लिया गेनेटिव केस, तो ये हो गया Das Haus des Nachbarn ist klein. Sehen Sie dash der Elefant. तो ये हो जाएगा Akkusativ case. Sehen Sie den Elefanten? क्या आपने हाथी देखा? Ich bin dash hier. तो ये क्या है? ये सेम अकुजाटिव केस है, तो यहाँ पे ये हो जाएगा einen Kunden। तो नीचे कमेंट्स में बताओ कि आपने कितने आंसर सही दिए और जो आपने गलत दिए क्या आपको पता चल गया कि गल कि गलती क्यों हुई। और देखो, अगर फिर भी आपको लग रहा है कि अभी ये टॉपिक बस ट्वेंटी थर्टी परसेंट ही समझ आया है तो keine Sorge, चलेगा, बस ये ग्रामर समझो और कौन-कौन से ऐसे कुछ नाउन्स है वो याद कर लो, बस ये इतना ही टॉपिक है। हाँ, इस क्वेश्चन के अंदर कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, Nachbar, Junge, Kollege, Experte। तो इन वर्ड्स को आपको ये जो पैराग्राफ था Papier ohne geht es nicht, उसके अंदर जाके ढूंढना है और नोटिस करना है कि क्या इनके एंडिंग में कोई चेंजेस आपको दिख रहे हैं। दिखने तो चाहिए, आप फाइंड करें। उसके बाद बी पे आते हैं। बी पार्ट के अंदर आपको यहाँ पे कुछ बॉक्स में शब्द दिख रहे हैं, उन शब्द को उनकी कैटेगरी के हिसाब से अलग-अलग कैटेगरी में डालने हैं। तो ये आप वीडियो पॉज करके कर सकते हो। यहाँ पे सी पार्ट की बात करें तो सी पार्ट के अंदर सिंपली ये एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है, मर्जी है करना या ना करना। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब हम कन्वर्सेशन की बात करते हैं, अगर आप एक ही फ्लो में नॉर्मल बोलते जाओ, जैसे Lange Sätze sollen nicht monoton klingen, man betont, man betont an bestimmten Stelle spricht man schneller und man langsamer, hebt und senkt. कुछ समझ आ रहा है ये कैसे बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं? नहीं। तो अगर हमें अपनी स्पीकिंग स्किल अच्छी करनी है तो हमें प्रॉपर पॉजेस लेके बात करना चाहिए। तो इसी टॉपिक के अंदर हम यही पढ़ने वाले हैं, लंबे लंबे सेंटेंसेस हो तो उसमें किस टाइम पे हमें पॉजेस लेने होते हैं उसके बारे में हम जानेंगे। तो इसके लिए आपको अभी ऑडियो सुनाई जाएगी, वो ऑडियो सुनो और पीछे पीछे बोलो।
Eins,
Papier.
Zwei.
Papier hat man produziert.
Drei.
Papier hat man in China produziert.
Vier.
Papier hat man erstmals aus Pflanzenfasern in China produziert.
Fünf.
Papier, so wie wir es heute kennen, hat man erstmals aus Pflanzenfasern in China produziert.
Aufgabe 10b. 1,
Erfindung
2,
war eine wichtige Erfindung.
3,
Holzfaser war eine wichtige Erfindung.
4.
Papierherstellung aus Holzfaser war eine wichtige Erfindung.
Gut gesagt, small talk better. तो देखो जैसे इंडिया के अंदर अगर हमें किसी से कोई कन्वर्सेशन स्टार्ट करनी हो तो हम बोल लेते हैं हाय और क्या हाल चाल। बट जर्मनी में ऐसा नहीं है। जर्मनी में अगर आप किसी से हालचाल पूछ रहे हो तो they are serious कि हाँ आप ऑनेस्टली हालचाल पूछ रहे हो, आप एक ऑनेस्ट आंसर एक्सपेक्ट कर रहे हो और अगर वो आपसे पूछे तो आप भी एक ऑनेस्ट आंसर दोगे। तो वहाँ पे अगर हमें कोई स्मॉल टॉक करनी हो तो बड़ा कॉमन और फेमस टॉपिक होता है कि वेदर के बारे में बात करो। तो वेदर के बारे में कैसे आप कुछ फ्रेजेस यूज़ कर सकते हो, यहाँ पे कुछ फ्रेजेस दे रखे हैं।
Gut gesagt. Smalltalk. Wetter.
Was für ein Wetter heute.
Mensch, schüttet das heute wieder.
Was für ein Wetter heute.
Endlich wieder Sonne. Wurde auch Zeit, oder?
तो ये कुछ फ्रेजेस है जो कि आप लर्न कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इलेवन है, इसमें पूछा गया है Wie ist das Wetter bei Ihrem Land? Welches Wetter mögen Sie besonders gern? Warum? इसके अंदर आपको बताना है कि एक बढ़िया सा Meinung लिख के बताओ कि Wie ist das Wetter bei Ihrem Land? मौसम कैसा है आपकी कंट्री में और कौन सा मौसम आपका फेवरेट है। तो ये एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है, आप करो। तो इसी क्वेश्चन का मैंने आंसर दिया, आप यहाँ पे स्क्रीन पे वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हो कि मैंने क्या लिखा है। ये बहुत ही बेसिक लिखा है, एक्सप्लेन करने की I don't think ज़रूरत है, आपको समझ आ जाएगा। मैंने बिल्कुल सिंपल सिंपल लिखा है। उसके बाद बी पे आते हैं। बी के अंदर आपको फ़ोटोज़ देखनी है, उन beschreiben Sie das Wetter और एक्सप्लेन करना है कि ये वेदर कैसा है। Was kann man bei diesem Wetter machen? और ये भी बताना है कि अगर ये मौसम है, जैसे पिक्चर्स ए बी सी डी आपको दिख रही है, तो उन मौसम में क्या कर सकते हैं हम।
तो इन शब्द को याद करना है आपको ताकि वोकेबलरी में इस्तेमाल कर सको। पहला है windig oder stürmisch मतलब हवादार या फिर स्टॉर्म स्टॉर्म जैसा जो मौसम है। अगला है neblig मीन्स फॉग है feucht feucht means moisture वाला मौसम जो चिपचिप सा होता है। अगला है schwül मीन्स स्टिकी चिपचिपा सा ह्यूमिड वाला मौसम। Regnerisch बारिश वाला मौसम। Trocken मीन्स ड्राई सूखा हुआ। Warm oder heiß means warm सा मौसम या फिर गर्म। Es schneit means बर्फ़ गिर रही है। Kalt oder kühl means ठंड या फिर ठंडा ठंडा सा। दोनों का मतलब ठंड है। Es regnet means बारिश हो रही है। Wolkig oder bewölkt इसका मतलब कि क्लाउडी क्लाउडी सा हो रहा है। Es nieselt means drizzle हो रही है बारिश। Es hagelt means ओले वोले गिर रहे हैं, बहुत तेज बारिश हो रही है। Das Gewitter thunderstorm. Es donnert means बिजली। Es blitzt बिजली चमक रही है। Sonnig Sunny Sunny सा मौसम। Sonne scheint means सूरज चमक रहा है। तो ये सब, ये जो नीचे चार फोटोज़ है उससे रिलेटेड वोकैब्स है जो कि आप यूज़ कर सकते हो। तो, तो वीडियो पॉज करो और इन फोटोज़ को एक्सप्लेन करके बताओ। तो I hope so आपने ये कर लिया होगा। तो इस फ़ोटोज़ के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे कुछ दो दो तीन तीन सेंटेंसेस लिखे हैं। एग्जाम्पल के लिए आप इन्हें देख सकते हो कि जैसे बारिश के मौसम में क्या कर सकते हैं, गरम गरम सा मौसम हो तो क्या कर सकते हैं, या मैं क्या करती हूँ, उन दोनों का थोड़ा थोड़ा मिक्सचर लिखा है। आप वीडियो पॉज करके रीड कर सकते हैं, समझ आ जाएगा। उसके बाद सी और डी पार्ट वो दोनों ह्योरन वाला है। तो ह्योरन वाला आप यूट्यूब पे टाइप कर सकते हैं, आपको ऑडियो मिल जाएगी। इसको सॉल्व करना, सिर्फ देख के आंसर्स मत लिखना। मैं चाहूँ तो नेट से ट्रांसक्रिप्ट भी डाउनलोड कर लेना ताकि लेजन और ह्योरन एक साथ प्रैक्टिस होए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के अंदर ये आपकी वोकेबलरी के ऊपर है कि कैसे आप एक वर्ड से ढेर सारी वोकेबलरी लर्न कर सकते हो। तो इसमें मैंने कुछ ये एग्जांपल्स लिख रखे हैं, ज़रूरी नहीं आप ये लिखो, आप और कुछ भी लिख सकते हो कि अगर der Regen किसी ने बोल दिया बारिश, der Regen, तो आपको वो शब्द सुनते क्या-क्या शब्द याद आ जाते हैं, जैसे Regenbogen, Regenjacke, Regenschirm, Regen, regnerisch। तो ये सारा वोकैब वाला काम है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, पूरा आपको रीड करना है, उसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, वो पैराग्राफ से ढूंढना है। ये बहुत ही इजी पार्ट है, तो I don't think इसमें मेरे को एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। हाँ ये है कि आप इसको रीड करने की बजाय अभी मैं इसका ऑडियो प्ले कर दूँगी, तो आप इसको सुन सकते हो ताकि आपकी रीडिंग लिसनिंग एक साथ कवर हो जाए।
A. Arbeiten Sie zu zweit. Jeder liest einen Text. Beantworten Sie die Fragen dazu und informieren Sie Ihren Partner, Ihre Partnerin über den Textinhalt.
Fragen zu Text A. Was machen die Leute beim Guerilla Gardening? Warum machen sie das? Wie findet Katja die Aktion? Katjas Blog Neulich habe ich einen tollen Text über Guerilla Gardening gelesen. Ich finde das ja super. Gerade hier in unserer Stadt ist es doch oft grau in grau. Und dagegen tun diese Leute etwas und pflanzen einfach über Nacht an allen möglichen Plätzen Blumen oder vergraben Blumenzwiebeln. Sie verschönern unsere Stadt. Und trotzdem sind diese Aktionen eigentlich illegal, da es sich ja um öffentliche Flächen handelt. Aber warum sollte irgendjemand etwas dagegen haben? Weil mir diese Aktionen so gut gefallen haben, habe ich gestern Nacht vor unserem Haus ein paar Blumen geplant. Ob sich meine Nachbarn freuen? Fragen zu Text B Warum ist der Tunnel gesperrt? Wie findet das die Anwohner? Was machen Leute wie Lena und Kilian? Frösche und Kröten haben Vorfahrt. Ein kleiner Tunnel in Leipheim ist seit sieben Wochen für den Autoverkehr gesperrt. Grund ist die Krötenwanderung. Die Kröten wandern in dieser Jahreszeit zu ihren Teichen. Damit sie sicher auf die andere Straßenseite ankommen, sind viele Orte ganze Straßen gesperrt. Viele Anwohner zeigen Verständnis. Andere haben gar kein Verständnis für solche Aktionen. Lena und Kilian Mörike in Lünen tun alles, um den Kröten zu helfen. Sie opfern viel Zeit und Mühe für Tiere. Jeden Tag sammeln sie Dutzende Tiere in Eimern und bringen sie über die Brunnenstraße. Über 1000 Tiere haben sie dieses Jahr schon gerettet. Wenn wir das nicht machen, sterben diese Tiere irgendwann aus, sagt Lena Mörike. Es ist eine sinnvolle Arbeit, bestätigt auch ihr Mann.
अगला यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ये फ़िल्म रिलेटेड वीडियोस है। ये आप अगेन यूट्यूब पे सर्च करोगे, आपको इसकी फ़िल्म मिल जाएगी। आप वहाँ से देख देख के फिर सॉल्व करके प्रैक्टिस कर सकते हो। उसके बाद इस एक्सरसाइज में से एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो हम सॉल्व कर सकते हैं, वो है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन ए। क्वेश्चन है, Hätten Sie Lust, für eine Woche ohne Lohn auf einem Bergbauernhof zu arbeiten? Begründen Sie Ihre Meinung. इसमें आपको अपना Meinung लिखना है। इसे पांच लाइन में आप अपना Meinung बता सकते हैं। तो ये Meinung interesting है, ज़रूर प्रैक्टिस करना। तो वीडियो पॉज करके आप अपना Meinung लिखें।
इसी तरह आप अपोजिट केस भी ले सकते हो कि हाँ आपको बहुत इंटरेस्ट है, you know सुबह सुबह ताज़ी हवा होती है, इन्वायरमेंट इतना बेटर होता है, इतनी शांति होती है, शहर में कितना ज़्यादा शोर होता है, वहाँ शांत काम रहने का टाइम ही नहीं मिलता, बट यहाँ हम नेचर के साथ टाइम स्पेंड कर सकते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग काम है, आप ऐसे लिख सकते हो। पे कुर्स und klar सेक्शन है, इसमें से हमने सारा कुछ कवर कर लिया है।
आई होप सो आपको ये चैप्टर समझ आ गया होगा। इसी तरह बी वन नेटवर्क्स की और वीडियोस देखने के लिए आप ये Playlist को सेव कर सकते हो और उसके बाद चाहे तो ये वीडियोस भी देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए डांकेशन, चीयर्स, बाय।